बूर्णिंग दोस्तों अनिल मेंदी रत्ता सर की क्लास में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी शांदर ट्रिक सिखाने वाला हूँ जो आपके मैट्स में रीजनिंग में बहुत सारे चैप्टर्स में बहुत जगा काम में आने वाली है और इस ट्रिक को सुनने के बाद में शाहिद आपको ऐसा भी लग सकता है कि जैसे कोई जादू हो रहा है और इस ट्रिक को सुनने के आप में से बहुत सारे लोग देखेंगे कि इस ट्रिक से आपके बहुत सारी संख्याओं के वर्ग the squares of numbers will be calculated in seconds only matter of practice अब कितना आप practice करते हैं उसके असाब से तो आज हम सीखेंगे संख्याओं के वर्ग निकालना calculating squares of numbers और आप ध्यान से सुनियेगा इतनी बढ़िया ट्रिक ही है कि इस से आप चुटकियों में किसी भी number का square निकाल दोगे मतलब आप कोई आप सुनेगा तो आप उसको हैरान कर दोगे इतनी जल्दी मतलब कैल्कुटर से भी जल्दी निकल गया मैं ऐसा करने वाला हूँ कि 125 तक के संख्याओं कि आज आपको वर्ग सिखाने वाला हूँ और 125 तक के संख्याओं को मैंने तीन category में बाढ़ दिया पहली category है एक से 25 तक के squares दूसरी category है 25 से 75 तक के squares और तीसरी category है 75 से 125 तक के square और इस trick को सीखने के लिए इस trick को यूज करने के लिए एक rule है एक जरूरत है आपकी requirement है कि आपको एक से 25 तक के squares रटे वे होने चाहिए ये आपकी जरूरत है एक से 25 तक के squares तो रटे वे होने ही चाहिए अगर इस trick को स्तवाल करना था और एक से 25 तक के squares आपके रट गए तो आप 125 तक squares निकाल सकते हो चुटकियों में किसी भी number के देखिए का अभी कैसे और जहां तक आपको याद होगे और वहां तक आप अराम से निकाल पाओगे जैसे हम ऐसा करते हैं कि एक ग्रूप ले लेते हैं पहले 75 से 125 वाला ग्रूप अब 75 से 125 वाला जो ग्रूप है इसका मिट पॉइंट 100 इसका मध्य बंदू 100 हो गया अब मैं कोई भी number बोर्ड पर लिखूंगा वो या तो 100 से अमीर होगा या 100 से गरीब होगा अब अमीर किसको बोलते हैं 100 से अधिक है more than 100 है तो अमीर है and less than 100 है तो गरीब है तो for example मैंने एक number लिखा बोर्ड पर 104 अब अमीर है के गरीब है अमीर है कितना अमीर है 100 से कितना जादा है 4 रूपे अमीर है अमीर को और अमीर बना दो गरीब को और गरीब बना दो अर्थ शासर अभी यही नहीं हम चल रहा है अमीर अमीर होता ही जा रहा है गरीब गरीब होता जा रहा है मानता हूं यह गलत है लेकिन हम यहाँ पर अमीर को और अमीर बनाएंगे जितना अमीर है उसको और अमीर बना देंगे जितना गरीब उसको और गरीब बना देंगे जैसे 104 चार रुपे अमीर है तो आप इसको चार रुपे और दे दो के लिए भाईया चार रुपे और ले ले का वर्ग 16 होता है, square of 4 is 16, right 16 in front, तो दोस्तों 104 का वर्ग आ गया, तुरंत, अब क्या होता है कि जैसे एक गरीब लेते हैं, मैंने कहां मान लिजे, 94 का square निकालना है, अब ये अमीर है के गरीब है, गरीब है, कितना गरीब है, 6 रुपे गरीब, 100 रुपे से चेक करना है, 100 से क इतना मोर, if it is less than 6, how much less, if it is more than 100, how much less, so this is 6 less than 100 and this is 4 more than 100, तो ये 4 अधिक है, ये 6 अधिक है, अब जितना लेज है, जितना कम है, जितना गरीब है, उसafa만 और ता आ चिनलो, और जितना अमीर है, जितना अधिक है, उतना उसके और दे दो, तो आब ये 6 रुपे, गरीब है, अगर यह 6 रुपर गरीब है, तो इससे 6 रुपर और ले लो आप, अब 94 में 6 माइनस कर दो, यानि 88, चीक है साब 6 माइनस कर दीए, अब आपने कितने माइनस किये थे, 6 माइनस किये थे, कितना गरीब था, यह 6 गरीब था, तो जितना यह गरीब है, उसका square, इसकी बगल में कि square निकाल सकते हो, 100 से जादा वाले, 100 से कम वाले, गरीब और अमीर, अचा, यहाँ एक बात आपको बता दू, जब आप यहाँ पर दो numbers, यह जो आपने square बगल में लिखा था, तो कई बार तो ऐसा होता है, कि number का square two digit number है, दो अंकिय संख्या है, कई बार ऐसा भी होता है, क गरीब है, अमीर है, बिल्कुल अमीर है, कितना अमीर है, तीन रुपे अमीर है, अब तीन रुपे अमीर है, तो तीन इसको और देने, 103 और तीन, 106 दे दिये, आपने इसको तीन दिये थे, तीन का वर्क चिपकाना है, you have to write square of three, but square of three is nine, हमारे पास यहाँ पर दो seat है, और square जो आया है, वो single digit है, तो nine कैसे लिखें, zero nine, आप nine को ऐसे लिखेंगे, zero nine, अगर if it is a single digit, अगर वो एक अंकिय संक्या है, तो आप zero लगा के लिखेंगे, zero nine, अगर दो अंकिय संक्या है, तो ऐसे कैसे लिख देंगे, लेकिन अगर तीन अंकिय संक्या है, जैसे, मैंने कहा 115 का स्क्वेर, निकालना है पहले तो इंचाव आमीर है, कितनी आमीर है, 12 अमीर है, तो 12 और दे-दो इसको, 111 और 12, 124, अब 12 का स्क्वेर अपने को बगल में चिपकाना है, 12 का स्क्वेर होता है 144 144, अब मेरे पास ही हाँ 2 कुर्शियां लगेnous इї, 144 लिखना है, तो 144 लिखने के लिए मैं 44 लिख दूँगा और जो एक 100 डिजिट है इकाई, दहाई, सेकडा, यूनिट्स, 10, 100 तो यूनिट्स लिख दूँगा, 100 को कर दूँगा, पीछे हासल भेज दूगा तो यह हो जाएगा 4 और 1, 5, यानि मेरा आंसर हो जाएगा 125 चमालिस तो 1, 2, 5, 4, 4, तो यह तरीका है जिससे अब आप सिंगल डिजिट है तो 0 लगा के लिखना है दो डिजिट तो ऐसे ही लिखना है और अगर 3 डिजिट नमबर है तो वो डिजिट दोनों लिखे, यूनिट्स और 10 के, इकाई दहाई के और सेकड़ा को पीछे भेज दिया, एक और एक्जामबल से आपको दिखाता हूँ जैसे मान लिजिए मैंने कहा कि मुझे 91 का स्क्वेर निकालना है अब 91 अमीरे के गरीब है, गरीब है, कितनी गरीब है, 9 गरीब है तो 9 इससे और ले लो आप, 9 ले लिए इससे आपने, मतलब 9 माइनस करने 91 माइनस 9 करेंगे आप, तो क्या आजाएगा, 82 आजाएगा और आपने क्यूंकि 9 माइनस कि हैं, इसलिए 9 का स्क्वेर बगल में लगा दो अब माल लिजीए, मैंने कहा, कि 87 का स्क्वेर निकालना है सब अब 87 पर गरीब है, कितनी गरीब है, 13 अरपर गरीब है तो 13 माइनस करने, गरीब को और गरीब बनाना है अगर 100 से कम है, लेस है, तो और लेस करना सको और 100 से more है, ज़्यादा है तो और ज़्यादा बढ़ाने जितने कम उतने हैं और कम करने हैं यह 13 यह 13 कम है अब सौ मेशे 113 कम है तो हैंसज में से 13 और और कम कर देंगे इπαने कितने rubbish आपके बोचे में 74 तो आप यहां पर सैनिटी फोर लिख देञे हैं अब 13 का स्क्वेर 169 होता है मैं आपसे यही कह रहा था कि 25 तके स्क्वेर रटने की जूर्थ यहाँ पर इसलिए पढ़ती है 13 का स्क्वेर 169 होता है अब 13 का स्क्वेर 169 है तो हमने क्या किया 69 तो यहां लिद देंगे और 1 पीछे कर दें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 7569 तो यह आंसर हो गया स्क्वेर आ गया तो यह तरीका है जिससे आप 100 के 25 इदर और 25 इदर यानि 75 से 125 तक कि किसी भी नंबर का अब आप स्क्वेर निकाल सकते हैं दोस्तों प्रैक्टिस करिए जितनी जादा प्रैक्टिस करेंगे उतने जादा आप स्पीड बढ़ जाएगी जितने जादा प्रैक्टिस करेंगे उतना जल्दी आंसर दे पाएंगे गलतियां कम होंगी और प्रैक्टिस से ही आप इसको प्रफेक्शन ले पाएंगे अब 75 से 125 तक कि हमने सीखे मैंने आपको शिखा दिया है प्रैक्टिस आप स्वैम करें 75 से 125 तक यह नंबर की सब की प्रैक् तो 50 से देखना है वहां 100 से देखा था यहां 50 से देखना है सिस्टम वही अमीर को और अमीर बनाना है गरीब को और गरीब बनाना है लेकिन यहां पर एक खास बात है पहली चीज़ 50 से अमीर यह गरीब यह देखना है तो मान लिजे, मैंने पहले एक अमीर ले लिया, 53, कितना अमीर है, 3 अमीर है, ठीक है सब, 3 अमीर है, अब 50 का बेटा है 25, कहने लगा, पापा, पापा, मुझे अमीर बनाओ, मुझे गरीब बनाओ, संक्या को मत बनाओ, नंबर को मत बनाओ, मुझे अमीर बनाओ, मुझे गरी को बनाना है अमीर बनाना है तो 25 को गरीब बनाना तो 25 को तो और भी सर लो गया अब सिर्फ 25 में ही जोड़ना है और 25 में ही घटाना है तो तीन बढ़ पचास से बढ़ाना पचीस को है घटाना पचीस को है अब यह पचास से कितना ज्यादा है तीन ज्यादा है तो तीन किसको तो देने 25 को, 25 और 3, 28 और आगे की कारवाई से में, आपने कितने रपर दिये थे, 3 दिये थे, तो 3 का वर्ग चिपका दो, 3 का वर्ग होता है 9, तो लिखेंगे 0, 9, लीजे आंसर आगया, मान लीजे मैंने कहा यह गरीब लेता हूं, मैंने कहा 44 का स्क्वेर निकालना है, अब अमीर गरीब 50 से देखना है, 50 से कितना कम है, 6 कम है, 6 कम है, तो आप 25 में 6 कम कर दो, कम भी 25 में कर रहे हैं, बढ़ाने भी 25 को है, आप 25 में 6 कम की है, तो कितने आ गए, 19, और 6 का स्क्वेर क्या होता है, 36, यह चिपका दिया पगल में, तो यह है ट्रिक दोस्तों, इस से 11, 36, तो यहां लिख दीजे आप 36, अब आपने 11 दी है, 25 में 11 बढ़ाए है, तो 11 का स्क्वेर चिपका नहीं, 11 का स्क्वेर क्या होता है, 121, तो 121 में से 21 तो यहां लिखूँगा, एक को पीछे हासिल बेजूँगा, तो आंसर आ जाएगा, 3721, यह आंसर आ गया, तो यह द अब कोई भी नंबर हो, आपको एक से 25 तक बस वर याद रखने, एक से 25 तक वर याद है, तो 25 से लेकर 125 तक कोई भी संक्या हो, उसका आप इस तरह से वर निकाल सकते हैं, जैसे कि मैंने निकाला, 25 से 75, मैं एक और आपको करके दिखाता हूँ, आपकी प्रेक्टिस बढ़ अब 22 ज्यादा है तो 25 को 22 देने, 25 और 22 होते हैं 47, अब 25 में 22 जोडे और 47 हमने लिख दिये, 22 जितने ज्यादा देते हैं उसका वर चिपकाते, अब 22 दिये हैं, तो 22 का वर चिपकाना है, 22 का स्क्वेर क्या होता है, 484, यह आपको याद रखने पढ़ेंगे, जब बड़े बड़े नंबर्स का निकालना है, तो आपको 25 तक के स्क्वेर याद करने पढ़ेंगे, बस छोटा सा कारवाई करने हैं, 25 तक के स्क्वेर रटने हैं, उसके बाद 125 तक की मुट्टी में, जैम में, तो 22 का स्क्वेर होता है, 444, तो मैंने 84 तो यहाँ लिख दिया, और 4 यहा और शेर भी कीजिए, मैंने जैसा कि अपने बाकी वीडियो में भी कहा है और आपको मैं हमेशा कहता आया हूँ, कि ग्यान जितना बढ़ाएंगे उतना बढ़ेगा, दोस्तों में ग्यान बाटिए, जो सीखा है उसको आगे सिखाईए, वीडियो शेर कीजिए, जितना आप ग्यान बाटेंगे, उतना आपका ग्यान बढ़ेगा, तो इसी के साथ आज की वीडियो यहीं, आज की क्लास यहीं समाप्त है, आगे और भी वीडियो देखते रहिए, जुड़े रहिए, तो आपको नए-ने वीडियो नेट जैरेफ के आगे के बहुत अच्छे-च्छे मिलते रहेंगे, जन्यवाद.